सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका MedicalDost और मेरे इस MedicalDost channel में आप सभी लोगों का <laughs> एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम छोटे बच्चों के लिए दस्त की एक बहुत ही बेहतरीन सिरप के बारे में बताएंगे। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि बच्चे कुछ उल्टा सीधा खाने की वजह से उनका पेट ख़राब हो जाता है, हाजमा ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से वो बार-बार दस्त करते हैं, यानी कि टॉयलेट करते हैं, वो भी बिल्कुल पानी की तरह पतला। तो दोस्तों, उन कंडीशन में कौन सा सिरप बच्चों के लिए बेस्ट होता है, तो दोस्तों इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, उसके लिए आपको बस इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है और इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की और भी अच्छी वीडियो दोबारा देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। जैसे कि दोस्तों स्क्रीन पे आपको एक प्लास्टिक की बॉटल दिख रही होगी जो कि दोस्तों है नार नॉरमेट्रोजिल O Suspension, जो कि दोस्तों कुछ इस तरह के बॉटल पैकेज में आता है। और दोस्तों ये 60 एम एल के पैक में आता है, जिसकी प्राइस की बात करें तो दोस्तों ये आपको उनतालीस रुपये के लगभग हर किसी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। दोस्तों बात करें इसके कंपोजिशन की तो दोस्तों इसमें मेट्रो मेट्रोनिडाजोल इसमें दोस्तों 100 एम जी डाला गया है, ओफ्लैक्सासिन इसमें 50 एम जी डाला गया है। यानी कि दोस्तों नार metrogyl O Suspension दो साल्टों से मिलकर बनता है और दोस्तों ये गाढ़ा होता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों नॉरमेट्रोजिल के ओ के फ़ायदे के बारे में। जैसे कि दोस्तों मैंने वीडियो के शुरू में ही बताया कि आज हम बच्चों की दस्त के सिरप के बारे में आपको बताएंगे। तो दोस्तों ये वही सिरप है नॉरमेट्रोजिल O Suspension, जो कि एक बेहतरीन एंटी डायरियल इन्फेक्शन को दूर करने का एक बेहतरीन सिरप है। दोस्तों डायरियल इन्फेक्शन जब बच्चों को हो जाता है तो बार-बार उन्हें लूज मोशन होता है, पतली लाइटरिंग होती है और लाइटरिंग भी कुछ इस तरह की होती है, बिल्कुल कि-, किसी बच्चों में देखा जाता है तो पानी की तरह होता है, या किसी बच्चों में फटा-फटा दूध की तरह दिखता है, या बच्चों में हरी-हरी लाइटरिंग दिखती है, या कुछ बच्चों में खूनी पेचिश की शिकायत हो जाती है, या कुछ बच्चों में दोस्तों लाइटरिंग अलग और पानी अलग हो जाता है। तो दोस्तों ये सारी समस्याएं डायरियल इन्फेक्शन की वजह से होती है। जब बच्चों के पेट में कोई इन्फेक्शन हो जाता है या बच्चे उल्टा सीधा खा लेते हैं जिसकी वजह से हाजमा सही तरीके से नहीं काम कर पाता, तो उसी कंडीशन में बच्चों को दस्त की शिकायत हो जाती है। साथ ही दोस्तों अभी देखा जाए तो ठंडियों का मौसम चल रहा है, इस वक्त भी ज़्यादातर बच्चे उल्टी दस्त के शिकार हो जाते हैं क्योंकि दोस्तों उन्हें ठंड लग जाती है जिसकी वजह से उनके अंदर इन्फेक्शन चला जाता है और वो इन्फेक्शन उन्हें पूरी तरह से बीमार कर देता है, उल्टी और दस्त की शिकायत उनके अंदर ला देता है। तो दोस्तों नॉर Metrogyl O Suspension एक बेस्ट डायरियल इन्फेक्शन को दूर करने का एक एंटी डायरियल सिरप है, जिसके मात्र कुछ खुराक से बच्चों के कितनी भी पतली दस्त दिन भर में चार बार, पाँच बार या दस बार हो रहा हो, बिल्कुल उनमें राहत मिल जाता है। साथ ही दोस्तों ये यूरिन इन्फेक्शन को भी ख़त्म करता है, या बच्चों का पेशाब दूधिया रंग का या लाल रंग का होता है, उन कंडीशन में भी इस नॉर metrogyl O Suspension का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों बच्चों के स्किन पे किसी तरह का इन्फेक्शन हो, मसूड़ों में सूजन हो या मसूड़ों में इन्फेक्शन हो, तो दोस्तों उन तरह की समस्याओं में भी इस नॉर metrogyl O Suspension का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों ये और भी समस्याओं को दूर करने में इसे डॉक्टर लोग प्रिस्क्राइब करते हैं बच्चों के लिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों नॉर metrogyl O Suspension किन बच्चों के लिए आता है और डोज सही क्या है इसका। तो दोस्तों इसे हम पाँच से छः महीने के ऊपर के बच्चों में इसे पिला सकते हैं और चार या पाँच साल तक के बच्चों में इसे हम दे सकते हैं। जैसे कि दोस्तों इसका डो, जो डोज है छः महीने या सात आठ महीने के बच्चे में ढाई से तीन एम एल दिन भर में तीन बार हम इसे दे सकते हैं। यहीं बच्चा दो या तीन साल का है तो उसे हम फाइव एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। और दोस्तों दस्त की दवा दें तो बच्चों को हल्का भोजन खिलाएं, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिलाएं ताकि उन्हें काफ़ी जल्दी राहत मिल जाए। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसका कुछ खास साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन दोस्तों इसमें मेट्रोनिडाजोल डाला गया है और ओफ्लॉक्सासिन डाला गया है, जो दोस्तों ज़्यादातर ये दोनों साल्ट बहुत से बच्चों को नहीं सूट करता या इसमें से कोई एक साल्ट बहुत से बच्चों को सूट नहीं करता। तो दोस्तों देखा गया है उन कंडीशन में बच्चों की स्किन पे ददोरे पड़ जाना, ईचिंग होना, खुजलाहट होना, पूरे बॉडी पे रेडनेस पड़ जाना या फीवर चढ़ जाना, तो दोस्तों इस तरह के इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। साथ ही दोस्तों इसके देने से बच्चों को सुस्ती आ सकती है, चक्कर आ सकता है या फिर उनके मुंह का टेस्ट भी बिगड़ सकता है। तो दोस्तों इस तरह के कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी को नहीं होता। और दोस्तों ये नॉर metrogyl O Suspension अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें दोस्तों में। अगर आपके मन में कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके प्रश्न का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं।